Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, अभी ये तो क्लियर हो चुका है कि री नीट नहीं होगा और अभी एनटीए द्वारा Result जारी किया जाएगा। तो ये एनटीए द्वारा Result कब जारी किया जाएगा, कब OMR seat और Answer sheet release होगी, इसके बारे में इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ कर्नाटका स्टेट में जिन कैंडिडेट्स ने application form फिल कर रखा है उनके Marks अपडेट करने हैं, वो कैसे करने हैं और इनके फॉर्म दोबारा आ सकते हैं या नहीं आ सकते, केरला के फॉर्म दोबारा कब ओपन होंगे, इसके बारे में हम विस्तृत चर्चा करेंगे। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले NEET 24 के Result date के बारे में चर्चा करेंगे, NEET 24 की Answer key OMR sheet release date के बारे में बात करेंगे, MCC और स्टेट Counseling की स्टार्टिंग डेट क्या होगी इसके बारे में बात करेंगे और 24-25 का बैच कब स्टार्ट होगा, इसका सेशन कब स्टार्ट होगा और कर्नाटका स्टेट के Marks एंट्री अपडेट के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी तीन बुक अवेलेबल हैं। MCC यानी all india quota की बुक अवेलेबल है, इसके बाद स्टेट में सभी स्टेट्स की बुक अवेलेबल है और ayush और वेटनरी की बुक भी अवेलेबल है। इन सब में हमें दे रखी है, जो हमने जो आपको इसमें दे रखा है वो all India quota, open quota, BSc nursing, AIIMS, JIPMER, AFMC, DU, IP, internal, central university, ESIC, deemed और सेंट्रल पूल कोटा के बारे में बहुत सारी जानकारी इसमें दे रखी है। चॉइस लिस्ट दे रखी है 2024 के लिए आपको कैसे चॉइस फिलिंग करनी है, उसमें आपको काफी हेल्प मिलेगी। Round wise, category wise, college wise 4 साल की कट ऑफ दी गई है और बॉन्ड वगैरह के बारे में, fees और सभी स्टेट्स में बॉन्ड कितना है उसके बारे में जानकारी दी गई है, सीट्स के बारे में और बहुत कुछ जानकारी है इसमें। Counseling प्रोसेस के बारे में भी समझाया गया है। चॉइस लिस्ट दी गई है, इसमें कौन से ईयर में कौन सी कॉलेज स्टेब्लिश हुई थी, कौन से स्टेट में उसकी ट्यूशन fees क्या है, किस क्रम में फिल करें, पिछली बार का जो Marks थे उसमें 15 Marks ऐड करने से इस बार आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है इसकी जानकारी ले सकते हैं, seat और स्टेब्लिश ईयर की जानकारी ले सकते हैं। पिछले 4 साल की कट ऑफ है तो कट ऑफ से आप Idea लगा सकते हैं कि आपके नंबर पर आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है। इसी प्रकार से AIIMS और Deemed University के बारे में भी जानकारी दे रखी है। इसके बाद में सेंट्रल पूल कोटा के बारे में भी सब कुछ समझाया गया है, इसमें Counseling प्रोसेस के बारे में समझाया गया है। ऐसे ही स्टेट की बुक में सब कुछ अवेलेबल है, हर एक स्टेट के बारे में fees, हॉस्टल fees और कट ऑफ के बारे में जानकारी दी गई है और Counseling प्रोसेस अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग होता है उसके बारे में समझाया गया है। चॉइस लिस्ट कैसे फिल करेंगे उसके बारे में, डॉक्यूमेंट्स की क्या रिक्वायरमेंट है वो समझाया गया है। ayush और वेटनरी की बुक में भी सेम फैसिलिटी अवेलेबल है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन।
क्लिक करेंगे तो यहाँ तीन बुक्स के लिंक दिए गए हैं, तीनों में जिसकी आपको रिक्वायरमेंट है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसको आप हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे, जो मोबाइल नंबर देंगे उस पर हम आपसे कॉन्टैक्ट कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो अब बात करते हैं हम हमारी वेबसाइट से डाउनलोड करने के लिए इस प्रकार का लिंक मिलेगा जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं जो बुक्स की रिक्वायरमेंट है। अब बात करेंगे 24 के लिए OMR seat और Answer sheet और Result कब तक आएगा। तो देखो NEET 24 का Exam डेट था वो 5 मई 2024 था, ये सब हमको पता है, ये Exam भी आपने दे ली है। और इसकी जो Answer key आने की एक्सपेक्टेड डेट है वो फर्स्ट जून 24 है। फर्स्ट जून 24 है, क्योंकि इसकी Result की जो ऑफिशियल डेट है वो 14 जून 24 ये एनटीए ने डिक्लेयर कर रखी है, ऑफिशियली अनाउंस कर रखी है, यानी कि 14 जून को Result आ जाएगा। Result 14 जून से पहले पहले भी आने की संभावना है, हो सकता है ये टेंथ जून तक भी आ जाए, क्योंकि एनटीए इस बार जल्द ही Result डिक्लेयर करेगा, क्योंकि पता है इस बार काफी सारी जो बातें चल रही हैं कि पेपर लीक हुआ है और कोर्ट में केसेस भी हुए हैं, उसके चलते मेरे को लग रहा है कि एनटीए जल्दी ही Result अनाउंस कर देगा। तो हो सकता है ये 14 जून से पहले पहले भी आ जाए, लेकिन 14 जून को कंफर्म है, ऑफिशियल डेट अनाउंस है कर रखी है कि इस डेट से पहले पहले Result आ जाएगा। जब 14 जून को Result आ जाएगा तो फर्स्ट जून के नियर बाई आपकी Answer key रिलीज हो जाएगी और उसके दो तीन दिन बाद में तीन या चार जून को आपकी OMR रिलीज हो जाएगी। Answer key और OMR रिलीज होने के बाद आपको इन दोनों का चैलेंज के लिए समय दिया जाएगा, वो तीन दिन का समय दिया जाता है, यानी कि आप OMR को भी चैलेंज कर सकते हैं और Answer key को भी चैलेंज कर सकते हैं। चैलेंज करने का प्रोसेस मैं बता दूंगा क्यों चैलेंज की जाती है। अगर आपके OMR में कोई मिस्टेक हो गई है और एनटीए ने उसका रिस्पॉन्स दूसरा कैप्चर किया है तो आपको OMR चैलेंज का ऑप्शन मिलता है। Answer key में अगर किसी क्वेश्चन का आपको लग रहा है कि ये आंसर एनटीए ने गलत दिया है तो आप Answer key को भी चैलेंज कर सकते हैं। इसका चैलेंज करने का प्रोसेस मैं आपको समझा दूंगा। तो ये तीन या चार जून तक आपको ये चैलेंज करने का समय दिया जाएगा, मौका दिया जाएगा, तीन दिन का समय दिया जाएगा। सात या आठ तारीख तक आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। ये एक्सपेक्टेड डेट है इसकी OMR और Answer key की चैलेंज की और रिलीज की। तो फर्स्ट जून को ये रिलीज हो सकती है। अब बात करें Counseling कब स्टार्ट हो सकती है MCC और स्टेट की, तो पहले MCC की Counseling स्टार्ट होगी, फिर स्टेट की Counseling स्टार्ट होगी। तो हम ये आशा कर रहे हैं कि फर्स्ट जुलाई 24 के नियर बाई ये Counseling स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि पिछली बार 20 जुलाई को स्टार्ट हुई थी। पिछली बार लेट स्टार्ट होने का कारण ये था कि इससे पहले वाले बैच कोरोना के कारण Exam लेट हुए थे और वो बैचों की जो इंटरनल असेसमेंट है वो एग्जाम्स नहीं हुए थे, admission लेट हुए थे, उसकी वजह से ये Counseling लेट स्टार्ट हुई थी, लेकिन इस बार हम मान रहे हैं कि ये फर्स्ट जुलाई 24 तक स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि एनएमसी द्वारा ये किया जा रहा है कि अभी पहले वाले शेड्यूल पर ही लिया जाए, इसको सेशन को पहले वाले शेड्यूल पर ही लिया जाए। तो पिछली बार जब फर्स्ट सितंबर 2023 को ये सेशन स्टार्ट हो गया था, तो अभी हम सोच रहे हैं कि ये 15 डेट एडवांस हो सकता है, ये 15 अगस्त 24 को सेशन स्टार्ट हो जा हो सकता है। तो ये डेट एक्सपेक्टेड है और इससे आप ये प्रीवियस ईयर की डेट से भी 21, 22, 20, 19 इनकी डेट से भी आप एक Idea लगा सकते हैं कि कब Counseling स्टार्ट हो सकती है और कब Result आ सकता है। इनमें कोरोना के कारण कुछ लेट हुआ था, Counseling वगैरह काफी लेट हो गई थी, लेकिन पिछले वाले शेड्यूल पर ही धीरे-धीरे ये आ रहा है शेड्यूल। तो हम सोच रहे हैं कि फर्स्ट जुलाई 24 को ये Counseling स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है और 15 अगस्त को बैच शुरू होने की पॉसिबिलिटी है और फर्स्ट जून को ये Answer key आने की पॉसिबिलिटी है। तो ये जानकारी थी Answer key के बारे में। अब बात करते हैं हम आगे कर्नाटका स्टेट की के बारे में। तो कर्नाटका स्टेट में जिन कैंडिडेट्स ने application form फिल किया है, क्योंकि इनके फॉर्म पहले ही फिल किए जा चुके हैं, अगर जिस कैंडिडेट ने फॉर्म फिल किया है तो उनको Marks की डिटेल फिल करनी है ट्वेंटी मई ट्वेंटी फोर तक। इसमें क्लोज वाई वाले कैंडिडेट भी आएँगे, उनको भी ये डिटेल फिल करनी है जो आउट स्टेट से है, नॉन कर्नाटका है, उनको भी ये क्लोज वाई है, उन कैंडिडेट्स को भी ट्वेंटी मई तक ये Marks की अपडेट करनी है। कैसे करेंगे आप इसके लिए इसकी website C T online Karnataka dot G O V dot in पर K E A oblique U G C T twenty four पर क्लिक करेंगे। यहाँ U G C T twenty four marks entry link पर क्लिक कर देंगे। इस प्रकार से लॉगिन करेंगे। Login user I D password आपके पास में है, जब आपने फॉर्म फिल किया था लॉगिन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सब्जेक्ट सेलेक्ट करके यहाँ पीयूसी नंबर वगैरह आपका यहाँ आ जाएगा। यहाँ सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री आपकी जो भी ट्वेल्थ में सब्जेक्ट रहे हैं सभी सब्जेक्ट को यहाँ ड्रॉप कर देंगे। Maximum marks, obtain marks, status में फेल या पास जो भी है वो कर देंगे। सेव अपडेट Marks पर क्लिक करेंगे, फिर फिजिक्स केमिस्ट्री इस प्रकार से तीनों चारों सब्जेक्ट का करके चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आपकी मार्कशीट अपलोड करके अपलोड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो इस प्रकार से आप ये सारा सब कुछ कर सकते हैं। कर्नाटक स्टेट में जिन कैंडिडेट्स ने application form फिल कर रखा है वो कैंडिडेट Marks अपडेट कर दें। अब क्या कर्नाटका स्टेट के फॉर्म दोबारा ओपन होंगे या नहीं होंगे? तो देखो, हो सकता है, पॉसिबिलिटी है Result के बाद में इसके दोबारा से फॉर्म ओपन हो, लेकिन ये दो तीन दिन के लिए ही ओपन होंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जैसे ही ये ओपन होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। केरला स्टेट के फॉर्म भी दोबारा ओपन होने की पॉसिबिलिटी है, वो भी दो तीन दिन के लिए ही ओपन होंगे। तो उसके लिए भी जिन कैंडिडेट्स को केरला या कर्नाटका में admission लेना है, फॉर्म अभी तक अप्लाई नहीं किया है, तो आप हमारे टच में रहें, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे जैसे ही इनके फॉर्म स्टार्ट होंगे। तो जैसे ही बाकी अपडेट्स मिलेगी Result के बारे में, Answer key के बारे में और कुछ न्यू अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।